Welcome friends, travel India audiobook में आपका स्वागत है। इस यूट्यूब चैनल में आप भारत के ट्रैवल डेस्टिनेशंस के बारे में ऑडियो बुक के माध्यम से सुन पाते हैं। ट्रैवल ऑडियो बुक सुनने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस ऑडियो बुक में आप भारत के एक ट्रैवल डेस्टिनेशंस को ऑडियो बुक के माध्यम से सुनेंगे और वह है NAMCHI. NAMCHI दक्षिण सिक्किम का जिला मुख्यालय पिछले कुछ वर्षों के दौरान ही पर्यटक प्रमुखता में आया है। पहले NAMCHI को सिर्फ एक बड़ा शहर माना जाता था जहां पर्यटकों के लिए बहुत कम या कोई आकर्षण नहीं था। हालांकि सिक्किम के मुख्यमंत्री, जो क्षेत्र से विधायक भी हैं, के तत्वावधान में NAMCHI ने धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से सिक्किम के पर्यटन परिदृश्य में अपनी पहचान बनाई। NAMCHI का आकर्षण आंशिक रूप से प्राकृतिक और आंशिक रूप से मानव निर्मित है। पहाड़ी की चोटी पर स्थित चारधाम मंदिर और समद्रुप्त से की मूर्ति मानव निर्मित आकर्षण हैं जो भारतीय पर्यटकों को काफ़ी आकर्षक लगते हैं। यहाँ तक कि NAMCHI बाजार और इसका सुव्यवस्थित सेंट्रल पार्क भी इत्मीनान से समय बिताने के लिए एक अच्छी जगह है। प्राकृतिक आकर्षणों की तलाश में पर्यटक चेमची, भिरेतार या टैमी चाय बागान की यात्रा कर सकते हैं। ये सभी NAMCHI से एक घंटे की ड्राइव के भीतर हैं। वहाँ पर होना एनजेपी बागडोगरा से NAMCHI लगभग 100 किलोमीटर और लगभग चार घंटे की ड्राइव पर है। ये कलिम्पोंग के करीब है जो लगभग 50 किलोमीटर और ढाई घंटे की दूरी पर है। मुख्य सड़क से दार्जिलिंग लगभग 70 किलोमीटर और तीन घंटे की दूरी पर है। सिक्किम के विभिन्न पर्यटन स्थलों में से NAMCHI राजधानी गैंगटॉक से लगभग 90 किलोमीटर और चार घंटे की ड्राइव पर है। निकटतम पर्यटन स्थल रावंगला है जो केवल 26 किलोमीटर दूर है और पहुंचने में एक घंटे से भी कम समय लगता है। लगभग 75 किलोमीटर दूर पेलिंग तक पहुंचने में लगभग 2.5 घंटे लगते हैं। देखने और करने लायक चीज़ें। चार धाम। श्री सिद्धेश्वर धाम, जिसे चार धाम के नाम से जाना जाता है, भारत के सबसे महत्वपूर्ण धार्मिक स्थलों को उनकी प्रतिकृतियों के रूप में एक ही स्थान पर लाने का एक प्रयास है। भगवान शिव की मूर्ति सबसे बड़ी है जिसकी ऊंचाई 33 मीटर है। इसे सिक्किम की पड़ोसी पहाड़ियों के साथ साथ बंगाल से भी दूर से देखा जा सकता है। भारतीय धार्मिक पर्यटकों को ये जगह काफ़ी आकर्षक लगती है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए आकर्षण सीमित है क्योंकि निर्माण बहुत हाल ही में हुआ है। सोलोफोक पहाड़ी पर स्थित चार धाम तक मुख्य बाजार से वाहन द्वारा पहुंचा जा सकता है जो लगभग पाँच किलोमीटर दूर है। चार धाम से आखिरी कुछ किलोमीटर की दूरी पर एक जंगली इलाका है जहां पक्षियों के लिए बड़े पैमाने पर भ्रमण किया जा सकता है।
सेमड्रुप्त्से मूर्ति। ये गुरु पद्मसंभव की 36 मीटर ऊंची प्रतिमा है। ये प्रतिमा NAMCHI शहर से लगभग सात किलोमीटर दूर चार धाम के विपरीत दिशा में और रावंगला की ओर जाने वाले रास्ते पर स्थित है। इस जगह को टंडोंग हिल कहा जाता है। साफ दिन में ये स्थान आसपास के पहाड़ों का उत्कृष्ट दृश्य प्रस्तुत करता है। नगाडोक मठ। यह मठ समद्रुप्त्से प्रतिमा के नज़दीक स्थित है। यह एक शांतिपूर्ण जगह है जहां आप एक अच्छी तरह से बनाए रखा और संरक्षित मठ में भिक्षुओं के मंत्रोच्चार के बीच कुछ पल बिता सकते हैं। तारे भीर दृष्टिकोण। NAMCHI शहर से लगभग 16 किलोमीटर दूर सदम गांव के पास तारे भीर का स्थान है। यह एक लंबी पहाड़ी है जो पूर्व से पश्चिम तक फैली हुई है और इसके एक तरफ गहरी खाई है। खड़ी पहाड़ी की कुल लंबाई लगभग एक किलोमीटर है। यहाँ की सरकार ने पैदल यात्रियों के लिए पगडंडियों का निर्माण किया है, जिनका अनुसरण करके आप लंबी पहाड़ी पर पैदल चल सकते हैं। ऊपर से देखने पर कलिम्पोंग, तीस्ता बाजार, रोंगपो, टिंचुले, पेशोक, इची गांव और कई अन्य पर्यटक स्थलों का दृश्य बहुत अच्छा होता है। टेमी चाय बागान। सिक्किम का एकमात्र चाय बागान NAMCHI से 30 किलोमीटर दूर स्थित है, जो एक घंटे की ड्राइव पर है। जैविक चाय बागान क्षेत्र की कुछ बेहतरीन चाय का उत्पादन करता है। टेमी एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है और रात भर ठहरने के लिए पास में ही पर्यटक आवास उपलब्ध हैं। I H C E Kemchi Indian Himalayan centre for adventure and eco tourism Namchi से लगभग 15 किलोमीटर दूर स्थित है। परिसर के भीतर शानदार पहाड़ी दृश्यों वाला एक पर्यटक आवास भी है। आसपास के मनोरम पर्वतीय दृश्य के लिए पर्यटक आई एच सी ए ई परिसर में आते हैं। यहाँ एक अच्छा रेस्तरां है जो अच्छा भारतीय और कॉन्टिनेंटल भोजन प्रदान करता है। इसी तरह और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।